Welcome to Aspire ADDA.
जितनी भी सोशल मीडिया साइट्स हैं, यानी कि फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, टेलीग्राम हो, व्हाट्सएप हो, ट्विटर हो, इन सारी सोशल मीडिया साइट में ASPIRE ADDA चैनल मिलेगा। तो इसके अलावा आप यूट्यूब पे हमें फॉलो कीजिए। हमारे जो टेलीग्राम और व्हाट्सएप के ग्रुप है वहां पे लाइव टेस्ट चलता है। आप टेस्ट को एनरोल करने के लिए आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में आ जाइए, नंबर हमारे आपके पास है। और अगर आप घर बैठ के कंप्लीट कोर्स की क्लासेस एंजॉय करना चाहते हैं, हमारी एंड्रॉइड ऐप जो कि बहुत जल्द लॉन्च होने वाली है, उसके अलावा हमारी जो वेबसाइट है, आप उस पे हमारे ऑनलाइन पोर्टल पे भी सारी वीडियोस और सारे पीडीएफ नोट्स एक्सेस कर सकते हैं। ये नोट हमने खुद अपने हाथों से लिखे हैं, कोई भी टाइप नोट नहीं है, बेहतरीन नोट्स हैं। Thank you, God bless you. Hello and welcome to ASPIRE ADDA. प्यारे बच्चों, हमने इससे पहले जितने भी लेक्चर्स पढ़े हैं बायोलॉजी के, उसमें, अ, हमने सबसे पहले सेल पढ़ दिया है, ठीक है, सेल कंप्लीट हो गया है। आप सेल के पूरे वीडियोस देखिए, चार वीडियोस बनाए हैं। उसके बाद हमने बनाया अगला टॉपिक जिसका नाम है CIRCULATORY_SYSTEM। और CIRCULATORY_SYSTEM को हमने दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया। इसमें हमने पहले नंबर पे पढ़ाया आपको हार्ट, और अब हम पढ़ रहे हैं ब्लड, ठीक है। ब्लड में हमने क्या-क्या पढ़ दिया? ब्लड की इंट्रोडक्शन पढ़ी, ब्लड कहाँ बनता वो पढ़ा, और हमने ब्लड के कंपोनेंट पढ़े, यानी कि हमने प्लाज्मा पढ़ दिया। अब हमें पढ़ना है ब्लड में आरबीसी क्या होते, डब्ल्यूबीसी क्या होते, प्लेटलेट क्या होते हैं। तो अब हम आगे चलते हैं। अगर आज आप पहली बार आए हैं इस चैनल पे तो पहले वाले वीडियोस को देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि सारा कुछ सीक्वेंस में हम आपको दें। प्यारे बच्चों, थोड़ा टाइम लग रहा है चीज़ों को, अ, अ, सीक्वेंस में लाने में, क्योंकि आ, बहुत ज़्यादा कॉल्स आ रही है आप बच्चों की पेड नोट के लिए। कुछ बच्चे हैं जो कहते हैं टाइम की प्रॉब्लम की वजह से हम क्लास नहीं अटेंड कर पा रहे, तो हमें प्लीज़ सिर्फ जो पीडीएफ नोट्स हैं पूरे जो बने वो दे दो। पीडीएफ नोट्स भी आपको देंगे, बट इन नोट्स में जान तभी आएगी जब टीचर यही बातें आपको बोल के सुनाएगा। ऐसा नहीं है कि आप एक पर्टिकुलर टाइम पे क्लास में आओ, आप जब आपको मन करे हम आपको रिकॉर्डेड लेक्चर देंगे, और वो भी एक साल के लिए, एक साल तक आप उनको देख सकते हो।
तो जब मन करे संडे को देखो, छुट्टी वाले दिन देखो, रात को देखो, दिन को, सुबह शाम, ऑफिस में काम करते हो तो वहां एयरफोन लगा के देखो। ऐसे ये चीजें हम सीक्वेंस में चलेंगे। आप देखिए पिछले लेक्चर में मैंने आपको पढ़ाया था प्लाज्मा में से जब हम फाइब्रिनोजन निकाल दें, फाइब्रिनोजन क्या होता? फाइब्रिनोजन वो वाली प्रोटीन होती है जो क्या करती है हमारे ब्लड में, आ, क्या करती, क्लॉटिंग करवाती। तो जब प्लाज्मा में से फाइब्रिनोजन निकाल दें तो पीछे जो बनता बचता उसको क्या बोलते हैं? सीरम। तो पेपर में एग्जामिनर पूछ सकता सीरम कौन सा कंपोनेंट होता है। अब सबसे जरूरी बात, प्लाज्मा का फंक्शन क्या होता है, ये पेपर में आ सकता है। प्लाज्मा का फंक्शन क्या होता है? तो प्लाज्मा के दो फंक्शन होते हैं। एक तो वो ये सेल को ग्लूकोज प्रोवाइड करता है। क्या प्रोवाइड करता है सेल को? ग्लूकोज। अब ग्लूकोज क्या होता है मैं, मैं आपको डाइजेशन में पढ़ाऊंगा, डाइजेस्टिव सिस्टम। दूसरा इसका function, it regulates pH of blood. ये वही ब्लड का पीएच को रेगुलेट करता है, यानी कि जितना होना चाहिए उतना रखता है, और ये ब्लड क्लॉटिंग में भी हेल्प करता है। तो आपको ये तीनों बातें याद रखनी है। Which of the following is function of plasma. तो प्लाज्मा का एक फंक्शन है ये ग्लूकोज को ट्रांसफर करता है सेल में। इसका दूसरा फंक्शन है ये पीएच जो ब्लड का उसको रेगुलेट करता, और इसका तीसरा फंक्शन ये है ये ब्लड की क्लॉटिंग में हेल्प करता। अब क्लॉटिंग के लिए मेनली रिस्पॉन्सिबल कौन है? फाइब्रिनोजन, जो कि प्रोटीन है। ठीक है, चलें आगे। अब हम एक एक करके बाकी कंपोनेंट्स पढ़ेंगे। प्लाज्मा हमने पढ़ा, प्लाज्मा के बाद ब्लड के अंदर होते हैं सेल, जिनको बोलते आरबीसी। आरबीसी के बारे में जब भी पेपर में कुछ आएगा इन्हीं नोट से आएगा, ये बात मैं आपको कह दूं। अब हम एक एक करके पढ़ेंगे। देखो, पहला सवाल पेपर में आता है, आरबीसी का दूसरा नाम क्या है? तो आरबीसी का दूसरा नाम है एरिथ्रोसाइट्स। क्या नाम है? एरिथ्रोसाइट। क्योंकि आरबीसी का कलर होता है रेड, और बायोलॉजी में एरिथ्रो को, रेड को बोलते हैं एरिथ्रो। तो आरबीसी, आरबीसी का नाम क्या है? एरिथ्रोसाइट। साइट का मतलब होता है सेल, साइट का मतलब क्या होता है? सेल। तो RBC is known as erythrocyte. एक बात ये।
दूसरी बात, दूसरा पॉइंट देखो, ये भी याद रखना है, मेल में आरबीसी कितने होते हैं? तो मेल में आरबीसी कितने होते हैं? 4.6 से लेके 5.5 मिलियन होते हैं मेल में। मेल में आरबीसी कितने होते हैं? रेड ब्लड सेल कितने होते हैं? साढ़े चार से साढ़े पांच मिलियन। और फीमेल में 4 से लेके 4.5 मिलियन, फीमेल में जरा कम। इतनी बात पता चल गई। आगे, आरबीसी हमारी बॉडी के सबसे छोटे सेल होते हैं, smallest RBC, smallest cell of human body. अब देखो यहां पे ये मैंने लिखा हुआ है साइज, और यहां देखो मैंने कुछ लिखा, मैं ये भी आपको ऐसे बता दूं। देखो अगर हम बात करें साइज की, ये ऊपर वाला जो डब्बा है ये साइज का है, तो सबसे छोटा क्या होता? आरबीसी। आरबीसी के बड़ा क्या होता? प्लेटलेट जो सेल होते, और प्लेटलेट से बड़े क्या होते हैं? व्हाइट ब्लड सेल, डब्ल्यूबीसी। ये हम साइज की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो साइज की अगर हम बात करें, सबसे छोटा आरबीसी होता, आरबीसी के बड़े कौन से सेल होते? प्लेटलेट्स, और प्लेटलेट से बड़े होते हैं डब्ल्यूबीसी, यानी कि व्हाइट ब्लड सेल। ये मैं साइज की बात कर रहा। अगर हम बात करें नंबर्स की, यानी कि गिनती की, तो हमारी बॉडी में सबसे, जो सबसे ज्यादा होते हैं वो आरबीसी होते हैं, उससे कम होते हैं प्लेटलेट, और उससे कम होते हैं डब्ल्यूबीसी। ठीक है, ये मैंने आपको यहां बता दिया। ये दो डब्बे क्या हैं एक बार फिर से सुन लो। अगर हम साइज की बात करें तो सबसे छोटे होते आरबीसी, उससे बड़े होते प्लेटलेट, उससे बड़े होते डब्ल्यूबीसी। अगर हम नंबर की बात करें तो सबसे ज्यादा होते आरबीसी, उससे कम होते प्लेटलेट, उससे कम होते डब्ल्यूबीसी। ठीक है, यहां तक। अब मुझे ये उम्मीद है कि आपको यहां तक पता चल गया है। अब हम आरबीसी के बारे में एक एक करके और बातें करते हैं। देखिए ये पॉइंट आपको घर पे नोट्स में लिखने हैं, खुद के नोट्स बनाने हैं अच्छे अच्छे। तो क्या क्या सुनते जाओ। पहला, आरबीसी स्मॉलेस्ट सेल होते हैं, ठीक है। दूसरा, आरबीसी बनते कहां पे हैं? तो फॉर्मेशन होती इनकी कहां पे? बोन मैरो में। बोन मैरो मैंने आपको बताया था। तीसरा पॉइंट, आरबीसी की लाइफ स्पेन कितनी होती है? तो आरबीसी 120 दिन तक जिंदा रहते हैं, उसके बाद आरबीसी मर जाते हैं।
अब आरबीसी मरते कहां? सीडीएस 2018 का सवाल। देखो आरबीसी की जिंदगी कितनी होती है? 120 दिन। जब आरबीसी मरते हैं यानी कि ब्रेकडाउन होते, कहां होते? दो, एक होते लीवर में और होते स्प्लीन में। आरबीसी कहां मरते हैं? लीवर में, और कहां मरते? स्प्लीन में। स्प्लीन को बोलते अपनी जबान में ऐसे तिल्ली बोलते हैं, तिल्ली, और हिंदी में भी इसको कुछ बोलते हैं, रक्त कुछ ऐसे करके बोलते हैं हिंदी में। आप देखिए, अगर आपको हिंदी का इसका प्योर एग्जैक्ट पता है स्प्लीन को हिंदी में क्या बोलते हैं, तो आप लिख के मुझे बता दो नीचे कमेंट सेक्शन में। अब देखो मैं कुछ आपको बात बताने जा रहा हूं। क्या आरबीसी लीवर में भी मरते हैं जाके और स्प्लीन में भी मरते हैं। जब ये लीवर में मरते हैं तो परमानेंटली डाई हो जाते हैं, उसके बाद ये जिंदा नहीं होते। मगर जब आरबीसी मरते हैं स्प्लीन में तो ये दोबारा रीजनरेट भी होते हैं। क्या होते हैं? दोबारा रीजनरेट भी होते हैं। इसलिए देखो मैं यहां पे दो बारीकी की बातें आपको बताऊंगा जो पेपर में आई हुई हैं। आरबीसी कहां मरते हैं? लीवर में, और कहां मरते? स्प्लीन में। इसलिए लीवर और स्प्लीन को बोला जाता ग्रेव यार्ड ऑफ आरबीसी। क्या बोलते? ग्रेव यार्ड ऑफ आरबीसी, यानी कि आरबीसी का कब्रिस्तान। मगर अब देखो मैं आपको यहां कुछ बता रहा हूं, ये कोई पहाड़ है ऊंचा ऊंचा ऊंचा, ये पहाड़, ये कोई बंदा इस पहाड़ पे चढ़ रहा है, ठीक है। जब ये बंदा यहां पहुंचेगा ना, यहां पे, यहां पहुंचेगा तो इसकी बॉडी में ऑक्सीजन की डिमांड ज्यादा बढ़ जाएगी। जब ऑक्सीजन की डिमांड ज्यादा बढ़ेगी तो ऑक्सीजन कौन सप्लाई करता हमारी बॉडी में? आरबीसी। तो बॉडी क्या करती? आरबीसी को बोलती फौरन ऑक्सीजन पहुंचाई जाए, बंदे को जरूरत है ऑक्सीजन की। तो बॉडी क्या करती? स्प्लीन के पास आती और स्प्लीन को बोलती वो जो आरबीसी मरे हैं तुम्हारे अंदर, मेहरबानी करके उनको रीजनरेट कर दो। बंदा पहाड़ पे चढ़ रहा, ये ना हो बंदे की बॉडी के अंदर ऑक्सीजन कम हो जाए और बंदा मर जाए, लुढ़क जाए उधर ही। इसलिए मेहरबानी करके जल्दी जल्दी आरबीसी प्रोड्यूस करो। अब स्प्लीन क्या करती? आरबीसी प्रोड्यूस करती, यानी कि स्प्लीन आरबीसी को रीजनरेट करती है। और जब हमें पैसों की जरूरत पड़ती हम कहां जाते? बैंक में। इसलिए स्प्लीन को बोला जाता blood bank of human body. क्या बोलते?
Blood bank of human body, NDA 2018 का एग्जाम, उसमें पूछा हुआ which of the following component is known as blood bank of human body. तो स्प्लीन को बोलते blood bank of human body. क्यों? क्योंकि जब हमारी बॉडी में आरबीसी की जरूरत पड़ती है तो स्प्लीन आरबीसी को रीजनरेट करती, दोबारा प्रोड्यूस करती, इसलिए स्प्लीन को बोलते ब्लड बैंक ऑफ आरबीसी। और लीवर और स्प्लीन को दोनों को मिला के बोलते ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी। ठीक है, अब जरा हम आपको एक ज्ञान की बातें बताते। जनरली जो हमारा आरबीसी है इसमें न्यूक्लियस नहीं होता, ये मैंने आपको सेल में पढ़ा दिया। Nucleus is absent in RBC, but जो ह्यूमन आरबीसी है उसके अंदर न्यूक्लियस एब्सेंट होता, मगर कैमल के अंदर और लामा LAMA लद्दाख का एक एनिमल है, इसके सेल के आरबीसी के अंदर न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, क्योंकि उनको काफी दिन पानी खाने के बिना रहना पड़ता है, इसलिए नेचर ने कैमल और लामा के आरबीसी के अंदर न्यूक्लियस डाल दिया है ताकि इनको काफी दिन रहना पड़े खाने पीने के बिना, तो ये सरवाइव कर पाए। इतनी बातें पता चल गई आपको। चलिए अब आगे और ज्ञान की बातें करते हैं। आखिर आरबीसी की शक्ल कैसी होती है? तो आरबीसी की शक्ल देखो, शेप या तो होती है ऐसे राउंड या होती है ऐसे थोड़ी सारी बाई कनकेव, थोड़ी बाई कनकेव। ठीक है, ह्यूमन बॉडी का जो रेड कलर होता है बिकॉज ऑफ हीमोग्लोबिन होता है, ये मैंने आपको बता दिया। हीमोग्लोबिन क्या करती, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को सेल के अंदर और सेल के बाहर ले जाती है। अब और आगे चलते हैं, कुछ पढ़ते नया। देखो ये, ये जो आपकी स्क्रीन पे सवाल है ये सीजीएल 2017 में भी पूछा हुआ है और एनडीए में भी पूछा हुआ है। क्या देखो, हमने हमारे बॉडी के अंदर क्या होता है, हीमोग्लोबिन। हमने सांस ली तो ये बनती है H B O, H B O two को बोलते ऑक्सी हीमोग्लोबिन। देखो एच बी ओ टू, ये ओ टू का मतलब हो गया ऑक्सी और एच बी का मतलब हो गया हीमोग्लोबिन। ठीक है, ये बात चल गया आपको। अब मैं आपको एक बात और बताता हूं। हमारे वहां पे क्या हुआ था एक बार, या काफी आपने भी देखा होगा, शाम को सर्दी के, सर्दियों में कोयला घर पे जलाते हैं कमरा बंद करके और बंदे बेहोश हो जाते हैं, गैस बन जाती है। देखो हमारी बॉडी में होती है हीमोग्लोबिन, अगर हम कमरे के अंदर बंद रहें तो हमारी बॉडी के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा प्रोड्यूस हो जाती, उसको बोलते कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन। अब कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन हमारी बॉडी के अंदर पॉइजन क्रिएट करती है और इससे बंदे की हो जाती डेथ। बंदा लंबा लंबा लेट जाता और लुढ़क जाता, ऊपर पहुंच जाता। ये पता चल गया आपको। अब मैं बताऊं आपको एनडीए का सवाल। देखो सवाल का क्या लेवल है कि एक हीमोग्लोबिन का मॉलिक्यूल कितने ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को कैरी कर सकता है। तो एक हीमोग्लोबिन का मॉलिक्यूल देखिए, एक, दो, तीन और चार। एक हीमोग्लोबिन का जो मॉलिक्यूल है वो चार ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल को कैरी करता है। ये आ गया एक ओ टू, ये आ गया दूसरा ओ टू, ये आ गया तीसरा ओ टू और ये आ गया चौथा ओ टू। चार, एक हीमोग्लोबिन का मॉलिक्यूल चार ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को कैरी करता है। यहां तक हो गया। अब मैं आपको बताता हूं आरबीसी के कम या ज्यादा होने से डिजीजेस कौन-कौन सी लगती हैं। <clears throat> देखो ये बहुत जरूरी है, ये पेपर में बहुत बार आता, आपको याद रखना है। क्या देखो, डिजीजेस ऑफ आरबीसी क्या है। अगर आरबीसी हमारी बॉडी में क्या हो जाएं, कम हो जाएं, ये जो नीचे एरो लगाया इसका मतलब आरबीसी क्या हो रहे, कम हो रहे। तो जब आरबीसी कम हो रहे इसको बोलते एनीमिया। क्या बोलते, एनीमिया, यानी कि खून की कमी। जब आरबीसी ज्यादा हूं इसको बोलते पॉलीस्थीमिया। क्या बोलते, पॉलीस्थीमिया। पॉलीस्थीमिया का मतलब काले काले दाग पड़ जाते स्किन में। एक होती छाइयां, वो छाइयां मैं बताऊंगा आपको जब हीमोग्लोबिन की डेफिशिएंसी होती। यहां पे जब काले काले निशान पड़ते हमारी स्किन पे तो इसका मतलब हमारी बॉडी में आरबीसी का अमाउंट क्या है, ज्यादा है। तिल बोलते, छोटे छोटे तिल दाग पड़ जाते हैं। अब देखिए आरबीसी की जिंदगी कितनी होती है, 120 दिन। कभी कभार ऐसा होता कोई बीमारी लग जाती जिससे आरबीसी की जिंदगी 50 से 60 दिन में रहती है। अब हर दो महीने के बाद पेशेंट को ब्लड की एक बॉटल हम डोनेट करनी पड़ती इसमें। ऐसी बीमारी को बोलते थैलेसीमिया। क्या बोलते, थैलेसीमिया। पेपर में आता which of the following is not a disease of RBC, या आरबीसी ज्यादा होने से कौन सी बीमारी होती, आरबीसी कम होने से कौन सी बीमारी होती, थैलेसीमिया क्या होता। अब जरा हम आपको एक बात बताएं। देखो याद करो वो दिन जब असेंबली में आप सुबह सुबह खड़े होते थे, प्रेयर पढ़ते थे और पहली क्लास में टेस्ट होता था, आप बच्चे बेहोश होके असेंबली में गिर जाते थे, फिर दो आते थे बंदे आपको उठा के दफ्तर में रखते, बहाना भी मारते थे आप, कभी कभार चक्कर भी आता था। याद आ रहा? हाँ, उस बीमारी को बोलते सिकल सेल एनीमिया। अब इस सिकल सेल एनीमिया का होता ये हम बता रहे हैं, अब सुनिए जरा यहां पे देखिए, आरबीसी की शक्ल होती या तो राउंड या ऐसे बाई कनकेव, मगर कभी ऐसे होता आरबीसी ऐसे बन जाता दराटी की तरह। दराटी पता ना आपको, जिसे घास काटते हैं, सिक्कल बोलते हैं उसको अंग्रेजी में, आप पता नहीं क्या बोलते। जब आरबीसी की शक्ल हो जाती ऐसे चुस्सू वाली शक्ल, कम छोटी वाली शक्ल, तो आरबीसी के अंदर ऑक्सीजन की कमी हो जाती। अगर ऑक्सीजन की कमी होती तो खाने की ब्रेकडाउन अंदर नहीं होगी, जिसकी वजह से बंदे के अंदर ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। और जब ऑक्सीजन की कमी होती तो बंदा गिर जाता, चक्कर आते। इसको बोलते सिकल सेल एनीमिया। क्या बोलते? Sickle cell anaemia. तो मैंने आपको ये आरबीसी की डिजीज बता दी हैं। एक बार जरा हम इसको फिर से पढ़ते। देखो आरबीसी, आरबीसी कम हो तो एनीमिया, ज्यादा हो तो पॉलीथीमिया, लाइफ स्पैन इसकी कम हो जाए तो थैलेसीमिया, आरबीसी की शक्ल बदल जाए तो सिकल सेल एनीमिया। ठीक है, पता चला कि नहीं? अब इसके बाद आज हमने पढ़ा आरबीसी, आरबीसी पूरा पढ़ दिया, आरबीसी के फंक्शन पढ़ दिए, बनता कहां पे है, आरबीसी की डिजीज क्या होती हैं। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा करके पढ़ेंगे ताकि आप बच्चे इन चीजों को अच्छे से लर्न करो। ये इसके नोट्स बना दो। अगर जीएस पेड कोर्स में रजिस्टर हो तो ठीक, नहीं हो तो फौरन रजिस्टर हो जाओ। अपने आपके घर में बेहतरीन अंदाज में हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, पॉलिटी हो, इकोनॉमी हो, स्टैटिक जीके हो, ईवीएस हो, कंप्यूटर हो, सारे सब्जेक्ट, पूरी science, physics, chemistry, biology with periodic table, 118 element आंख बंद करके पलक झपकते सुना दोगे आप। तो ये सारी चीज़ों को सीखने के लिए आप नम, हमारी Video के डिस्क्रिप्शन में नंबर हैं, कॉल कीजिए। कोई डाउट आता है मैनेजमेंट से बात करो, फैकल्टी से बात करो, कोई भी डाउट है क्लियर करो। और आज इतना ही, thank you and God bless you.
Hello दोस्तों, क्या आप चाहते हैं कि आप चीज़ों को सिर्फ पढ़ा ना जाए, उनको याद किया जाए? पूरे का पूरा इंटायर जीएस कैसे याद किया जाए, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी कैसे याद की जाए? क्या आप जब भी याद करते हैं तो आपको चीज़ें भूलती हैं?
क्या आप लर्न करना चाहते हैं ऐसी चीजों को? पूरे हिमालय की चोटियां ऐसी याद करना चाहते हैं? नामचा बरवा, कंचनजंगा, मकालू, मनसालू, ढोलागिरी, अन्नपूर्णिमा, बद्रीनाथ, केदारनाथ, त्रिशूलनाथ। क्या आप चाहते हैं ऐसे याद करें? अराकू वैली, हार्सले वैली, लंबा सिंह, अनंतागिरी, तिरुमल्ला, पालकोंडा, वालकोंडा, श्री सलीम, आंध्र प्रदेश की चोटियां। क्या आप ऐसे ही याद करना चाहते हैं पूरी दुनिया की करेंसी? रुपी कहां चलता है? रुपी चलता है Maldives, Nepal, Mauritius, Indonesia, Sri Lanka, Seychelles, Pakistan, India, Ceylon. क्या आप याद करना चाहते हैं दिनार कहां चलता है? Libya, Jordan, Bahrain, Iraq, Serbia, Kuwait, Algeria, Tunisia. ऐसी तरह, इसी तरह से चीजों को दिमाग में बिठाने के लिए आप आज ही सब्सक्राइब करें हमारे ASPIRE_ADDA यूट्यूब चैनल को और स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉल करके आप ASPIRE_ADDA के ऑफलाइन और ऑनलाइन बैचेस के लिए कुछ भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। इसमें हम आपको बहुत सारी चीजें ट्रिक के साथ याद करवाएंगे। Thank you and God bless you.
Well, it is hard time for all of us. Due to coronavirus, we have break the situation as earlier it was. But time never stopped for anyone. But it doesn't mean that we should go out and prepare for all the competitive exam. We can utilize this time by doing self-study and taking help of ASPIRE_ADDA YouTube channel. To start with, you need to prepare a proper schedule for all the subject, and without going out, you should complete all the syllabus by yourself. And when the critical situation will end, here you are. Hooray! You are ready for all the competitive exam. Utilize this time until it go. ASPIRE_ADDA Institute, best institute in Jammu for all the competitive exams. We care for you. Stay home. Stay safe.